नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC PET 2021 का जो हम सिलेबस कंप्लीट करवा रहे हैं हिस्ट्री का, उसका जो पार्ट टेन है उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। हमने स्टार्ट किया था दिल्ली सल्तनत को पढ़ना तथा दिल्ली सल्तनत में जो जो वंश शासन कर चुके हैं उनको हम वन बाय वन करके कंप्लीट करा रहे हैं। अभी तक हमने पढ़ा है क्या दिल्ली सल्तनत में, तो हमने गुलाम वंश के शासकों के बारे में पढ़ा है। उसके बाद गुलाम वंश के बाद कौन आता है शासन करने, तो गुलाम वंश के बाद शासन स्थापित होता है दिल्ली सल्तनत पर किसका, तो खिलजी वंश का। तथा खिलजी वंश और गुलाम वंश को हमने पढ़ लिया है। तथा खिलजी वंश के बाद दिल्ली सल्तनत पे कौन राज करता है, तो तुगलक वंश के जो शासक थे वे दिल्ली सल्तनत पर राज करते हैं। तो आज का जो वीडियो हमारा होगा यह तुगलक वंश पे आधारित होगा। अगर आपने हमारा दिल्ली सल्तनत का पिछला दो वीडियो नहीं देखा है, गुलाम वंश का और खिलजी वंश का, तो उसे आप जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि आप एक सीरीज से चलते रहेंगे, एक स्टेप बाय स्टेप चलते रहेंगे तो आपको दिल्ली सल्तनत का जो टाइम पीरियड है वो अच्छे से समझ में आएगा। तो पिछला वीडियो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप पिछले दो वीडियो गुलाम वंश और खिलजी वंश का जरूर देख लें, उसके बाद ही आप तुगलक वंश को देखना स्टार्ट करिए करिएगा। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि जो तुगलक वंश है उससे जुड़े कौन-कौन से इंपॉर्टेंट शासक हैं और जिनसे आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है। तो चलिए आज के लेक्चर को शुरू करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया आज हम पढ़ने वाले हैं तुगलक वंश। तो तुगलक वंश का टाइम पीरियड क्या था, सबसे पहले आपको याद रखना है। तो 1320 ईस्वी से लेकर 1412 ईस्वी तक जो है तुगलक वंश का टाइम पीरियड था। तो आपको याद रखना है, यह भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। जो तुगलक वंश था इसने 1320 से लेकर 1412 तक दिल्ली सल्तनत पर राज किया था। तो इसका पहला इंपॉर्टेंट शासक था गयासुद्दीन तुगलक। तो आप याद रखिएगा गयासुद्दीन तुगलक जो था यह और तुगलक वंश का पहला इंपॉर्टेंट शासक था, जिसका टाइम पीरियड था 1320 से 1325 तक गयासुद्दीन तुगलक ने राज किया। गयासुद्दीन तुगलक का कहना था कि जो इक्ता है, राजस्व इक्ता राजस्व में वृद्धि वन बाई इलेवन से वन बाई टेन प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो यह फैक्ट आपको याद रखना है। जो गयासुद्दीन तुगलक था उसने कहा था कि इक्ता की जो राजस्व में वृद्धि है, आप याद रखिएगा इक्ता की जो राजस्व में वृद्धि है वह वन बाई इलेवन से वन बाई टेन प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यह कहा था गयासुद्दीन तुगलक ने। इसके बाद जो गयासुद्दीन तुगलक था यह पहला सुल्तान था जिसके द्वारा नहरों से सिंचाई प्रारंभ करवाई गई थी। इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, जो गयासुद्दीन तुगलक था नहरों से सिंचाई प्रारंभ करने वाला पहला सुल्तान था। गयासुद्दीन तुगलक पहला सुल्तान था जिसने डाक व्यवस्था प्रारंभ की थी। आपको याद रखना है गयासुद्दीन तुगलक पहला सुल्तान था जिसके द्वारा डाक व्यवस्था शुरू की गई थी। इसके बाद बंगाल विजय के उपलक्ष्य में इसके स्वागत के लिए उसका बेटा जो जौना खां था उसने अहमद एयाज के नेतृत्व में एक लकड़ी का मकान बनवाया जिसमें दबकर गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। तो आपको याद रखना है जौना खां जो कि गयासुद्दीन तुगलक का बेटा था उसके द्वारा एक लकड़ी का मकान बनाया गया था जिसमें दबकर गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु के बाद उसका जो बेटा था जौना खान वह तुगलक वंश का अगला शासक बनता है। तो अब हम बात करेंगे और जौना खां, यानी कि जिसको हम जानते हैं मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से। तो अब हम पढ़ेंगे मोहम्मद बिन तुगलक, जिसका नाम था जौना खां। तो इसका टाइम पीरियड था 1325 से 1351 तक। तो जौना खां मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से शासक बनता है। तो आपको याद रखना है जो जौना खां था यह मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से शासक बना। उसने कृषि विभाग दीवान एक कोही की स्थापना की, जिसका प्रमुख अमीर एक कोही था। आपको याद रखना है जो मोहम्मद बिन तुगलक था उसने कृषि विभाग दीवान एक कोही, कृषि विभाग जिसका नाम था दीवान एक कोही की स्थापना की, जिसका प्रमुख कहा जाता था अमीर एक कोही। तो आपको याद रखना है। और मोहम्मद बिन तुगलक ने किसानों को सहायता दी, ऋण बांटे, जिसे सोनधर या तकावी कहा गया, यानी कि जो ऋण और जो सहायता किसानों को दी गई थी उसको सोनधर या टकावी कहा जाता था मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड में। इसके बाद 1326 से 27 के बीच जो मोहम्मद बिन तुगलक था उसने अपनी राजधानी को दिल्ली से देवगिरी यानी कि दौलताबाद में स्थानांतरित किया। फिर दोबारा से यह राजधानी दिल्ली में ही स्थानांतरित हो जाती थी। इसे भी आप याद देखिएगा, जो मोहम्मद बिन तुगलक था इसने कुछ समय के लिए अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित कर दिया था। फिर बाद में दोबारा दौलताबाद से दिल्ली यह राजधानी बन जाती है। तो इसे आपको ध्यान देना है। इसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक ने वैश्विक स्तर पर चांदी के सिक्कों की कमी को देखते हुए तेरह सौ उनतीस से 1330 के मध्य सांकेतिक मुद्रा जो तांबा या कांसा की थी उसको जारी किया गया, यानी कि जो सांकेतिक मुद्राएं थी उनको जारी किसने, किसके द्वारा किया गया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। इसने सांकेतिक मुद्रा क्यों जारी किया था? तो वैश्विक स्तर पर चांदी के सिक्कों की कमी को पूरा करने के लिए जो है इसके द्वारा कांसा या तांबे के सांकेतिक सिक्के ढाले गए थे। लेकिन इसकी नकल को रोकने के कोई ठोस कदम नहीं उठाया इसके, इसने, इस कारण से यह जो इसका प्रयोग था यह असफल रहने की जो सांकेतिक मुद्रा इसके द्वारा जारी की गई थी उसकी नकल को रोकने के लिए मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा कोई भी कदम नहीं उठाया गया था, जिस कारण से इसका जो प्रयोग था वह असफल हो जाता है। तो इसे आपको ध्यान देना है। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है आपको याद रखना है, मोहम्मद बिन तुगलक जो था होली में भाग लेने वाला प्रथम सुल्तान था। आपको याद रखना है जो मोहम्मद बिन तुगलक था यह होली में भाग लेने वाला प्रथम सुल्तान था। जैन संत जिन प्रभा सूरी से उसका घनिष्ठ संबंध था। मोहम्मद बिन तुगलक ने जैन संत जम्बू जी को भूमि अनुदान भी की थी, इसे आपको याद रखना है। इसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली में जहां पनाह नगर की स्थापना की थी। यह भी फैक्ट आपको याद रखना है, जो मोहम्मद बिन तुगलक था उसके द्वारा दिल्ली में जहां पनाह नामक नगर की स्थापना की गई थी। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मैं जितने फैक्ट बताते चल रहा हूं उतने ही चीज़ें आपको याद रखनी है UPSSSC PET 2021 के एग्जाम के लिए। इससे बाहर आपके एग्जाम में कोई भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट हैं जो आपके सिलेबस में मेंशन है सिर्फ मैं उसी को कंप्लीट करवा रहा हूं, इससे बाहर आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो अगला फैक्ट क्या है हमारा, तो मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली में जहां पनाह नामक नगर की स्थापना करवाई थी। तेरह सौ इक्यावन में ठट्टा सिंध में एक विद्रोह को दबाने के दौरान बीमारी के कारण मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो जाती है, यानी कि तेरह सौ इक्यावन में ठट्टा सिंध में और मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। तो ये सारे फैक्ट आपको मोहम्मद बिन तुगलक से रिलेटेड याद रखने हैं। इसके बाद इसकी मृत्यु के बाद शासक कौन बनता है? तो फिरोज शाह तुगलक इसकी मृत्यु के बाद शासक बनता है। तो अब हम बात करेंगे फिरोज शाह तुगलक के बारे में। तो फिरोज शाह तुगलक का टाइम पीरियड क्या था? तो तेरह सौ इक्यावन से अट्ठासी के मध्य फिरोज शाह तुगलक ने राज किया था दिल्ली सल्तनत पे। तो ये टाइम पीरियड आपको याद रखना है। दिल्ली सल्तनत में फिरोज शाह तुगलक प्रथम शासक था जिसने दो बार राज्याभिषेक करवाया। तो आपको याद रखना है, दिल्ली सल्तनत में फिरोज शाह तुगलक प्रथम शासक था जिसने दो बार राज्याभिषेक करवाया। राज्य की नीतियों को फिरोज शाह तुगलक ने शरीयत के अनुसार लागू करवाया। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, राज्य की नीतियों को फिरोज शाह तुगलक ने शरीयत के अनुसार लागू किया था। स्त्रियों को संतों की मजारों पर जाने से मना कर दिया इसने, तथा फिरोज शाह तुगलक ने पर्दा प्रथा को प्रोत्साहित किया। तो इसे भी आप याद रखिएगा, जो फिरोज शाह तुगलक था इसने स्त्रियों की स्त्रियों को संतों के मजार पर जाने से मना कर दिया तथा पर्दा प्रथा का प्रोत्साहन किया गया किसके द्वारा? तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। पहली बार ब्राह्मणों पर जो जजिया कर था यह आरोपित किया गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। तो आपको याद रखना है, पहली बार ब्राह्मणों पर जो जजिया कर लगाया गया था यह लगाया गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। इसके बाद इसने पदों को वंशानुगत कर दिया, सैनिक और असैनिक जो पद थे इन सभी को वंशानुगत कर दिया गया। तो इसे भी आप याद रखिए किसके द्वारा? तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। इसके बाद जो फिरोज शाह तुगलक था उसने सिंचाई कर भी लगाया था जिसे हक ए सर्व के नाम से जाना जाता है, यानी कि फिरोज शाह तुगलक के द्वारा सिंचाई पर कर लगाया गया था जिसको हक ए सर्व के नाम से जाना गया था। इसे आपको याद रखना है। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है? फिरोज शाह तुगलक ने व्यापक स्तर पर नहरों का निर्माण कराया था। यह फैक्ट आपको याद रखना है, सबसे अधिक नहरों का जो निर्माण था यह फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करवाया गया था, तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद मैंने आपको बताया था नहरों से सिंचाई का कार्य जो प्रारंभ करने का श्रेय यह दिया जाता है गयासुद्दीन तुगलक को। तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। अगर नहरों से सिंचाई का कार्य किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था यह पूछा जाए तो आपको बताना है गयासुद्दीन तुगलक। अगर एग्जाम में आपसे पूछ ले कि सर्वाधिक नहरों का जो निर्माण किसके काल में करवाया गया था तो फिरोज शाह तुगलक। तो दोनों फैक्ट अलग अलग है, दोनों आपको याद रखना है। इसके बाद बंगाल अभियान से लौटते वक्त जौनपुर नगर की जो स्थापना है इसने मोहम्मद बिन तुगलक की याद में करवाई। उसके बाद फिरोजपुर, फिरोजाबाद, हिसार, फरोजा जैसे नगरों की स्थापना भी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करवाई गई थी। तेरह सौ इकसठ में जो है नगर कोट का अभियान कर ज्वालामुखी मंदिर को लूटा गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, और ज्वालामुखी मंदिर से जो है इसने संस्कृत ग्रंथों को वहाँ संस्कृत ग्रंथों को वहाँ से ले आया और जिनमें से एक का फारसी में दलायल ए फिरोज शाही नाम से अनुवाद करा, यानी कि तेरह सौ इकसठ में नगर कोट का अभियान कर उसने जो है ज्वालामुखी मंदिर को लूटा और फिर संस्कृत ग्रंथों को वहां से अपने पास ले आया था, जिनमें से एक संस्कृत ग्रंथ का इसने फारसी में अनुवाद करवाया जिसका नाम था दलायल फिरोज शाही। तो आपको याद रखना है। इसके बाद फिरोज शाह तुगलक ने वृद्धों को पेंशन के लिए दीवान ए इस्तिहाक की स्थापना की, इसे भी आपको याद रखना है। जो फिरोज शाह तुगलक था इसने वृद्धों के पेंशन के लिए दीवान ए इस्तिहाक की स्थापना करवाई, तो आपको याद रखना है। इसके बाद दासों के लिए अलग विभाग दीवान ए बंदगान की स्थापना भी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करवाई गई थी। इसके बाद गरीबों को खैरात बांटने के लिए दीवान ए खैरात विभाग की भी स्थापना करवाई गई थी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। इसके बाद दो फैक्ट और हैं जो आपको याद रखने हैं तुगलक वंश का शासक फिरोज शाह तुगलक से रिलेटेड। फिरोज शाह तुगलक जो था यह पहला सुल्तान था जिसने रोजगार ब्यूरो की स्थापना की, तो यह फैक्ट इंपॉर्टेंट है। फिरोज शाह तुगलक जो था यह पहला सुल्तान था जिसके द्वारा रोजगार ब्यूरो की स्थापना करवाई गई थी। नासिरुद्दीन महमूद के समय तेरह सौ अंठानवे में लंगूर और मतलब तैमूर लंग का आक्रमण हुआ था, तो आपको याद रखना है। इसके बाद जो शासक बनता है नासिरुद्दीन महमूद, इसी के समय जो है तेरह सौ अंठानवे में जो है आपका तैमूर लंग का आक्रमण होता है। तो ये सारे फैक्ट थे जो रिलेटेड थे आपके तुगलक वंश के शासकों से। I hope इस वीडियो से आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट प्रश्न पूछा जाएगा। इस तरह से हमने तुगलक वंश को भी कंप्लीट करा लिया है। अगला हमारा वीडियो होगा सैयद वंश और लोधी वंश से रिलेटेड। इस तरह से हम कल जो है यह जो दिल्ली सल्तनत का टॉपिक है उसको कंप्लीट करवा देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.